अस्सलाम वालेकुम welcome to literature lovers. आज का हमारा टॉपिक है the crime and the punishment by Fyodor Dostoyevsky. तो स्टार्ट करते हैं हमारे नावल की समरी। ये जो नावल है ये लिखा गया था नाइन एटीन सिक्सटी फाइव से एटीन सिक्सटी सिक्स के दौरान और ये पब्लिश हुआ था एटीन सिक्सटी सिक्स में। इसकी जो सेटिंग है वो रखी गई है पीटर्सबर्ग रशिया में। इसके अलावा इसका पॉइंट ऑफ व्यू है थर्ड पर्सन ओमनिशिएंट। जब ये नावल लिखा गया था तो तब रशियन नॉवेल्स में रियलिज्म चल रहा था और ये भी एक साइकोलॉजिकल रियलिज्म है पे बेस करता है। इसमें जो मेन करेक्टर है वो है रस्कोलनिकोव, जो कि पीटर्सबर्ग में रहता है और इसके अलावा ये एक पुअर मैन है और एक स्टूडेंट है। इसके अलावा ये साइकोलॉजिकल इल है। ये फटे पुराने कपड़े पहनता और ख़ुद से ज़्यादातर बातें करता है। ये एक बिल्डिंग में रहता है जिसका जो अपर अपार्टमेंट है वहाँ पे रहता है और इसके अलावा एक ये एक गुड लुकिंग और इंटेलिजेंट पर्सन है। इसका जो निचला अपार्टमेंट होता है जिस बिल्डिंग में ये रहता है वहाँ पे एक बुढ़िया रहती है जिसका नाम होता है एलियोना। वो जो बुढ़िया है वो पुरानी चीज़ें दे के उसके बदले में पुरानी चीज़ें लेती है और उसके बदले में पैसे देती है। तो ये जो रेस्कल रस्कोलनिकोव है ये अपने फादर की वॉच लेके उसके पास जाता है और उसके बदले में वो बुढ़िया उसे बहुत ही ज़्यादा कम पैसे देती है। जब तक इन दोनों के दरमियान में बातें होती हैं वो बुढ़िया के कमरों को चारों तरफ से देखता है, उसमें जो चीज़ें पड़ी होती हैं उनको ऑब्ज़र्व करता है। वहाँ से पैसे लेने के बाद वो एक बार में जाता है, वहाँ पे अल्कोहल पीता है। वहाँ पे वो एक पर्सन से मिलता है मार्मलेडोव से, जिसने शराब पी रखी होती है बहुत ज़्यादा और वो अपनी जॉब छोड़ चुका होता है। वो उसको देखता रहता है मार्मलेडोव को, वो वहाँ पे बहुत देर से शराब पी रहा था और घर जाने से डर रहा था। इसी दौरान वो रेस्को का अपनी वाइफ के बारे में बताता है जो कि बीमार होती है और अपनी बेटी सोनिया के बारे में बताता है जो कि एक प्रोस्टिट्यूट बन चुकी है होती है हालात की वजह से। जो उनके घर की कंडीशन होती है वो इतनी बुरी होती है कि जो उसकी सोनिया उसके सोनिया जो उसकी बेटी है उसको प्रोस्टिट्यूट के तौर पे वर्क करना पड़ता है। जब जब रस्कोलनिकोव को लगता है कि जो ये पर्सन है इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है और वो उसे उसके घर में छोड़ने चला जाता है और वो वहाँ पे जाके उसकी वाइफ को देखता है जो कि बहुत ज़्यादा बीमार होती है और वो उनके बारे में सोचता है कि ये कितनी ही ज़्यादा तंगी में लाइफ गुजार रहे हैं। अगले दिन जो रेस्को है उसको अपनी मदर का लेटर मिलता है जिसमें उसकी माँ लिखती है कि जो उसकी सिस्टर है डनिया, उसने एक लुजन नामी शख्स जो कि एक गवर्नमेंट ऑफिसर है उससे एंगेजमेंट कर लिया है। डनिया जो है वो सिस्टर होती है रेस्को की।
उसकी माँ बताती है कि वो दोनों जो है वो सेंट पीटर्सबर्ग आ रहे हैं, जहाँ पे के रेस्को रहता है। जो रेस्को है उसके बाद फिर से बार में जाता है। वहाँ जाके वो एक स्टूडेंट की बात सुनता है कि वो बोल रहा था कि जो बुढ़िया है जो कि चीज़ें ख़रीदती है, अगर वो मर जाए तो उससे बहुत से लोगों का फ़ायदा हो सकता है या बहुत से लोग खुश हो सकते हैं। जो रेस्को है वो अपने घर जाता है शराब वगैरह पीने के बाद, तो वो अपने अपार्टमेंट की सीढ़ियाँ चढ़ रहा होता है तो उसको एक बात मालूम पड़ती है कि जो कल शाम होगी वो उस वक्त जो बुढ़िया है वो जो चीज़ें ख़रीदती होती है वो अपने घर में अकेली होगी। वो रात को अपने कमरे में जाता है बार में से आने के बाद और आराम करता है। सुबह जब उठता है तो उस वो एक जो कुल्हाड़ी है वो लेता है और उसको सजाने में लग जाता है। उसको क्यों सजाता है? क्योंकि वो बुढ़िया के घर में जाना चाहता होता है उसको बेचने के लिए, ताकि वो लगे कि उसे बेचने के लिए आया। तो वो बुढ़िया के पास जाता है उस कुल्हाड़ी को बेचने के लिए। वहाँ पे उन इंटर होता है तो उसे मालूम पड़ता है कि उसके साथ एक और भी बुढ़िया होती है जो कि उस बुढ़िया की सिस्टर होती है। वो छुप छुपा के उनके बेडरूम में आता है और उनके जो उसका मर्डर कर देता है बुढ़िया का और उसकी जो सिस्टर होती है उन दोनों का। उनके बेडरूम में जाता है और वहाँ पे जो कुछ भी होता है उनके बेडरूम में से तलाश करता है और उनको अपने पास ले आता है। कुछ भी पैसे वगैरह जो भी उसे मिलते हैं वो अपने पास रखता है। उसी दौरान वो देखता है कि बाहर दो पेंटर्स लड़ रहे होते हैं, तो वो बड़ी मुश्किल से बचता बचाता उस बुढ़िया के अपार्टमेंट से निकलता है ताकि वो किसी की नज़रों में ना आ जाए, उसे कोई देख ना ले। तो वो अपने कमरे में जाता है और सोफ़ा पे गिर जाता है। अगले दिन उसकी आंख खुलती है तो ये हड़बड़ा सा जाता है और पागल हो जाता है कि ये क्या हो गया है। जो उसके कपड़े होते हैं वो खून से भरे हुए होते हैं। तो अपने कपड़ों को बड़े हैरत से देखता है कि ये क्या हुआ। इसी दौरान जो पुलिस है वो दरवाज़े पे आती है और वो बहुत डर जाता है कि ये जो मैंने मर्डर किया है इस वजह से आई है, इसके इन्वेस्टिगेशन के लिए आई है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि जो उसकी लैंड लेडी होती है जिसके घर में वो जिसके अपार्टमेंट में रह रहा होता है उसके उसने कुछ बकाया पैसे देने होते हैं, तो वो पुलिस उस इन्वेस्टिगेशन के लिए आई होती है और उसे वो पुलिस पुलिस स्टेशन में ले जाते हैं। उसी दौरान जब वो पुलिस स्टेशन में जाता है, उसे पुलिस ले जाती है, तो वो सुनता है कि जो एक बुढ़िया है उसका मर्डर हो गया जो कि फलां अपार्टमेंट में पीटर्सबर्ग में रहती थी। तो इसी दौरान जो रेस्को है उसका जो चेहरे का रंग है वो उड़ जाता है क्योंकि उसने उसका मर्डर किया होता है। वो वहीं पे बेहोश हो जाता है। यहाँ पे ये जो पुलिस वाले हैं ये बात नोट करते हैं, नोटिस में लाते हैं और उस शख्स जो रेस्को होता है उस पर उनको शक होने लगता है।
वो सारी इन्वेस्टिगेशन करते हैं, उसकी जो लैंड लेडी है उस उसके जो पैसे उसने देने होते हैं उसके बारे में पूछते हैं और फिर वो वापस चला जाता है, अपने रूम में जाता है। तो वो जो उसने चीज़ें चुराई होती हैं उस बुढ़िया के रूम में से, वो कहीं दूर जाके ज़मीन में गाड़ देता है और फिर घर आके सो जाता है। कुछ दिनों बाद जो उसको बुखार हो जाता है और उसका जो दोस्त है वो उसकी देखभाल करता है जिसका नाम था रज़ोमिखिन। तभी उसके घर में एक डॉक्टर आता है और एक पुलिस वाला। वो जो पुलिस वाला होता है वो एक डिटेक्टिव पुलिस वाला होता है जो कि इन्वेस्टिगेशन करता है और वो नोटिस करता है कि जब भी रेस्को के सामने किसी मर्डर की बात होती है या तो वो बेहोश हो जाता है या उसके रंग उड़ जाते हैं। इसी दौरान उसकी जो बहन का मंगेतर लिजन होता है वो भी वहाँ पे आ जाता है। उसको देखने के बाद रेस्को का और भी मूड ऑफ हो जाता है और वो वहाँ एक कैफ़े में जाता है और जो डिटेक्टिव पुलिस वाला आता है वो काफ़ी देर उससे बातें करता रहता है, क्या बोलता है इसके बारे में नहीं पता, लेकिन उसके बाद उस बुढ़िया के घर जाता है। जो रेस्को है वो पुलिस वाले से बातें करने के बाद उस बुढ़िया के घर जाता है और उसके बाद वो अपने घर में लौट आता है। तो उसने क्या उसे पता चलता है कि जो जो मामला था, एक जो पर्सन था उस जिसकी उसने मदद की थी बार में, उसका पता चलता है कि उसका रास्ते में एक्सीडेंट हुआ है। तो वो उसे घर ले जाता है, उसके घर ले जाता है तो जो उसकी उसकी डेथ हो चुकी होती है। वहाँ रेस्को की मुलाकात सोनिया से होती है जो कि उसकी उस पर्सन की बेटी होती है जिसकी डेथ हो चुकी थी। उनके लिए वो बहुत ज़्यादा उनकी फैमिली के लिए हमदर्दी रखता है और उनके मदद के तौर पे जो सोनिया होती है उसे बेस रूबल देता है। जो रूबल होते हैं वो करेंसी थी रशिया की। अब जब वो वहाँ से लौट के घर जाता है तो पता चलता है कि जो उसकी माँ और जो उसकी बहन है डनिया, वो वहाँ उसका इंतज़ार कर रही थी। वो उनको देख के और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है और उन्हें वहाँ से जाने के लिए कहता है और उसकी जो बहन होती है उसे कहता है कि वो लिजन से मंगनी तोड़ दे। जो रेस्को का फ्रेंड होता है रज़ुमिखिन, वो लाइक करता है डनिया को, लेकिन ये बात वो बिल्कुल भी किसी को नहीं बताता। जो रज़ुमिखिन है वो बहुत ज़्यादा केयर करता है डनिया की और उसकी मदर की, और सुबह वो वापस लाता है रेस्को के पास जबकि तबीयत संभल चुकी होती है रेस्को की। और वो रेस्को अपनी मदर से और अपनी सिस्टर से माफ़ी मांगता है, लेकिन अभी भी वो ये नहीं चाहता होता कि जो उसकी सिस्टर है उसकी शादी लुजन से हो।
डनिया उसी दौरान बताती है कि जो लजिन है वो उनसे मिलने आने वाला है रेस्टोरेंट में तो जो रेस्को है वो कहता है कि मैं भी साथ चलूँगा। उसी दौरान सोनिया आती है और वो उनको इनवाइट करती है जो अपने फादर का फ्यूनरल होता है उसके लिए और वो रेस रेस्को को ऐसा बोल के वापस चली जाती है मतलब उसे इनवाइट करके वापस चली जाती है। इन्वेस्टिगेशन हो रही होती है मर्डर की, जो मर्डर का चार्ज था रेस्को पे, उसके बारे में इन्वेस्टिगेशन हो रही होती है। जो रेस्को था वो एक मजिस्ट्रेट के पास जाता है, वहाँ पर जो पुलिस वाला था इसने उससे पूछताछ करता है, उसका नाम था पोरफायरी। जो पुलिस वाला था वहाँ पे जो इन्वेस्टिगेशन कर रहा था उसका नाम था पोरफायरी। इसके बाद जब घर गया तो पता चला कि कोई आदमी उसको ढूंढते हुए वहाँ आया था, लेकिन उसे बिल्कुल भी मालूम नहीं था कि वो कौन सा आदमी था जो कि उसको मिलने आया था। रात जब वो सोता है तो वो उसी बुढ़िया को अपने ख्वाब में देखता है, उस बुढ़िए के मौत का ख्वाब देखता है जिसको उसने मारा था, जिसका मर्डर किया था। और इसी दौरान वो जाग जाता है और वो सामने एक आदमी को खड़ा पाता है जिसका नेम होता है स्विड्रीगेलोव, जो कि उसके रूम में खड़ा होता है और वो रेस्को को बोलता है कि जो लिजिन है वो तुम्हारी जो सिस्टर है डनिया उसके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि वो खुद लाइक करता होता है डनिया को और रेस्को को लालच देता है कुछ पैसों का, लेकिन रेस्को जो है वो उसको रिजेक्ट कर देता है। फिर वो वापस चला जाता है। जो रेस्को है उसको लगने लगता है कि वो पागल हो रहा है। अगले दिन जो उसका फ्रेंड होता है रज़ोमिखिन, वो उसके साथ रेस्टोरेंट जाता है जहाँ पे उसकी माँ और सिस्टर जो है वो लुज लुजन से मिलने वाली थी, जो कि फियांसी था डनिया का। उस रेस्टोरेंट में जो रेस्को होता है और लजिन होता है उसमें कुछ आर्गूमेंट्स होते हैं और लड़ाई होने लगती है, तो वो जो लजिन होता है वो गुस्सा निकालने लगता है सब पे। इसी दौरान जो डनिया है वो एट the spot अपनी इंगेजमेंट जो है वो तोड़ देती है और लजिन को वहाँ से जाने का कह देती है। जब लजिन वहाँ से जाता है तो सबको बहुत खुशी होती है, लेकिन जो रेस्को है वो अभी भी परेशान होकर वहाँ से चला जाता है। जो रेज़ोमिखिन होता है, जो रेस्को का दोस्त होता है, वो उसका पीछा करता है और उसको रोकता है। फिर उसको रियलाइज़ होता है कि जो उसका दोस्त है वो परेशान है, जो रेस्को है वो परेशान है और उसको शक होने लगता है कि जो बुढ़िया का मर्डर है वो रेस्को नहीं किया। रेस्को सोनिया के पास जाता है, उसे उससे जाके बात करता है। वहाँ रेस्को को पता चलता है कि जिस बुढ़िया को उसने मारा था वो रिलेटिव थी सोनिया की। अब ये बात सुन के वो और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है।
अगले दिन ये रेस्को पुलिस डिपार्टमेंट में जाता है, जहां पुलिस ऑफिसर प्रोफायरी वापस उसे अपने जाल में फंसाने की कोशिश करता है। उसे जो साइकोलॉजिकल गेम है उससे खोलने की खेलने की कोशिश करता है और उसे अपने जाल में फंसाना चाहता होता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जो फ्यूनरल है उसमें इनवाइटेड था, जो फ्यूनरल था सोनिया के फादर का, उसमें इनवाइट किया हुआ था लजिन को। लजिन जो कि रेस्को से नाराज़ था, तो जब वो लजिन आता है वहाँ पे तो वो इल्ज़ाम लगाता है चोरी का सोनिया पे, सिर्फ़ और सिर्फ रेस्को को परेशान करने के लिए। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, जो सच है वो सबके सामने आ जाता है। लजिन की असलियत सबको पता चल जाती है कि उसने सिर्फ़ और सिर्फ रेस्को को परेशान करने के लिए सब कुछ किया था। जब फ्यूनरल के जो, जो डिनर है उसके बाद जो रेस्को है वो सोनिया के रूम में जाता है और उससे सच बताता है कि जो उसके रिलेटिव बुढ़िया थी उसका मर्डर उसी ने किया है। सोनिया जो है वो उसे समझाती है कि वो पुलिस को सब सच बता दे और इसी दौरान कोई भागता हुआ आता है और बताता है सोनिया को जो उसकी मदर है वो बहुत ही ज़्यादा पागलों वाली हरकत कर रही है और सोनिया भागती हुई अपनी मदर के पास आती है तो उसे पता चलता है कि उसकी मदर वाकई ही पागल हो चुकी है और उसी दौरान उसकी माँ बेहोश हो जाती है और उसकी डेथ हो जाती है। उसके बाद जो स्विद्री गेलव है वो वहाँ आता है और रेस्को को बोलता है कि जो उसने मर्डर किया है उसे मालूम है कि वो उसने ही किया। रेस्को बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाता है और अपने रूम में जाता है। उसका दोस्त जो मिखिन है वो उससे मिलता है, उससे पूछता है कि क्या तुम पागल हो गए हो। और उसी दौरान जो पुलिस वाला है पोरफायरी वो भी वहाँ पे आ जाता है और उससे माफ़ी भी मांगता है कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा बर्ताव किया है। वो कहता है कि मुझे मालूम है कि जो मर्डर है बुढ़िया का वो तुमने ही किया है, लेकिन मेरे पास सबूत नहीं है कि मैं तुम्हें अरेस्ट कर सकूं। लेकिन तुम अगर अपना जुर्म मान लोगे कि तुमने मर्डर किया है तो मैं कोशिश करूँगा कि तुम्हें कम से कम सज़ा मिले। इसी दौरान जो स्विद स्विद्री गेलव है जो कि बॉस होता है डनिया का, जो कि उकसाता है रेस्को को कि वो जो लजीन है उसको एक्सेप्ट ना करे अपने जो फैंसी के तौर पे डनिया के, तो वो डनिया को एक्चुअली पसंद करता होता है और वो इसी दौरान डनिया को किडनैप कर लेता है और उसको रेप की धमकी देता है। लेकिन इसी दौरान उसको पता चलता है कि जो डनिया है वो उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, तो वो उसको जाने देता है और वो खुद सुसाइड कर लेता है।
उसके बाद रेस्को जो है वो डिसाइड करता है कि वो जो अपना क्राइम है उसको एक्सेप्ट करेगा और जो उसकी पनिशमेंट है वो झेलेगा। रेस्को जो है वो लास्ट टाइम अपनी मदर से मिलता है और डनिया से मिलता है, डनिया के पास जाता है, उसके अलावा सोनिया के पास जाता है। सोनिया उसे एक लॉकेट देती है पहनने के लिए और उसके बाद उस लॉकेट को पहनने के बाद वो पुलिस के के पास जा रहा होता है और उसी दौरान वो एक मार्केट में से गुज़रता है और वो नीचे होके ज़मीन को चूमता है और फिर वो पुलिस ऑफिस जाता है और वहाँ पे जाके जो अपना क्राइम है उसको एक्सेप्ट करता है। डेढ़ साल गुज़र जाते हैं साइबेरिया जे, जेल में इस रेस्को को और जो सोनिया है वो भी उसी सिटी में जो वहाँ पे जिस टाउन में उसको रखा गया वहाँ पे आ जाती है और उसको मिलने आती है रेस्को को। चूँकि उसने अपना जो जुर्म है उसको एक्सेप्ट कर लिया था और वो पनिशमेंट झेल रहा था, उसने सच बोला था और उसका जो पिछला कैरियर था वो भी अच्छा था, इस वजह से जो उसके पनिशमेंट है उसको फांसी के तौर पे नहीं दी गई, बल्कि उसको आठ साल कैद की सज़ा दी गई। तो उसी दौरान जो रज़ुमिखिन है, जो उसका फ्रेंड होता है रेस्को का, उसकी शादी हो जाती है डनिया से और इसके अलावा जो रेस्को की मदर होती है उसकी भी डेथ हो जाती है। रेस्को को रियलाइज़ होता है जब वो जेल में होता है तो उसे रियलाइज़ होता है कि वो कितना लव करता है सोनिया से और जो सोनिया है वो भी कितनी केयर करती है रेस्को की, तो वो उसे ये सब मालूम पड़ता है। जो समरी है वो आज की कंप्लीट होती है।